लकड़गंज के अंतर्गत आने वाले धावड़े मोहल्ला के पास किसी बात को लेकर आरोपी और फिरियादी में बहस हुई। देश में आकर आरोपी फिरियादी को चाकू मारकर जख्मी किया गया है। फिरियादी की शिकायत पर लकड़गंज पुलिस आगे की जांच कर रही है।
नागपुर शहर में एक और विकास कामों की चर्चा जोरों पर है, तो वही खून खराबा, डकैती, चोरी, हत्या, लूटपाट आदि गुनाहों की भी चर्चा हो रही है। जी हां, पूर्व नागपुर लकड़गंज थाना अंतर्गत आने वाले धावड़े मोहल्ला में फिरियादी सुनील मिश्रा बैठा था, तभी आरोपी रवि उर्फ सतीश श्रावण कैकाड़े वहां आ पहुंचा। दोनों में किसी बात को लेकर तू-तू मैं-मैं हुई, जिसके बाद तैश में आकर आरोपी ने चाकू निकालकर सुनील मिश्रा को घायल कर दिया। फिरियादी की शिकायत पर लकड़गंज पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कलम 307, 504, 506 लगाया है। इस बारे में लकड़गंज के पीआई नरेंद्र हिवरे ने जानकारी दी।
टी मिश्रा म्हणून आहे तो आणि रवी कैकाडे हे असे मित्रत्वात होते. त्यांचा काही वाद झाला, त्याच्यावरून त्यांनी त्याला चाकूने मारून जखमी केले. अं, चाकू लागलेला असल्यामुळे आम्ही त्याच्यावर तीनशे सात दाखल केलेला आहे. आरोपी अटक करण्यात आलेला आहे. पुढील तपास.
आखिरकार नागपुर शहर में गुंडागर्दी क्यों पनप रही है, इसके लिए कौन दोषी है, ये एक सोचने वाली बात होगी। कैमरा पर्सन वीरेंद्र के साथ संजय मेरे, INBCN news, nagpur.